हेलो स्टूडेंट, इससे पहले वाले वीडियो में हम लोगों ने write in the long form and add पढ़े थे। सभी बच्चों को अगर समझ में आ गया तो अच्छी बात है, नहीं समझ में आया होगा तो एक बार वीडियो को देख लीजिएगा। और आज फिर से मैं एक बार रिवीजन इसको करा देती हूँ। जैसे कि सेवनटीन है तो इसको टेन और वंस अलग करेंगे तो इसमें से टेंस को मैंने अलग कर दिया और वंस को अलग कर दिया। उसके बाद ये प्लस ये वाला प्लस है, फिर इलेवन है तो इसमें से भी टेंस और वंस को अलग करेंगे तो ये हो गया टेंस और ये हो गया वंस, ठीक है। अब टेन और टेन को एक साथ लिख देंगे तो इसका टेन क्या है, वन टेन है तो वन टेन, और इसका टेन क्या है, वन टेन, तो इसका भी वन टेन, और ये प्लस ये वाला प्लस हो गया, ठीक है। और वंस और वंस को एक साथ लिख देंगे तो सेवन प्लस वन, ठीक है। अब इन दोनों टेंस को टेन टेन को जोड़ देंगे तो टेन और टेन को हम लोग ऐड कर देंगे तो कितना हो जाएगा, टू टेंस, ठीक है। फिर ये प्लस यहाँ पर आ गया, फिर सेवन और एट को हम लोग सेवन और वन को प्लस करेंगे, ऐड करेंगे तो क्या हो जाएगा, एट, यानी कि क्या हो गया, ट्वेंटी एट, ठीक है। उसी तरीके से फिर एक और समझा देती हूँ, इसको भी हम लोग टेंस और वंस को अलग करेंगे तो ये हो गया टेन और ये हो गया वंस, और इसमें देखिए सिर्फ वंस है, सेवन है तो ये हो गया। अब सिर्फ इन दोनों को जोड़ देंगे तो टेंस और सेवन, टू और सेवन को जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, नाइन, तो इसका आंसर हो जाएगा नाइनटीन, ठीक है। उसी तरीके से बाकी क्वेश्चन भी बनाना है, आप लोग खुद से सॉल्व कीजिएगा। अब हम लोग आते हैं पेज नंबर थर्टी थ्री पर। थर्टी थ्री में ऐड है जो जोड़ना है आपको बनाना है, जैसे कि फाइव है और फोर है तो क्या होगा, ऐड करेंगे जोड़ देंगे तो क्या हो जाएगा, नाइन, ठीक है। और ये वन और वन मिलके क्या हो गया, ऐड होके टू। उसी तरीके से बाकी क्वेश्चन बनाना है। यहाँ पर देखिएगा ज़ीरो है तो फाइव में अगर ज़ीरो को ऐड करते हैं तो क्या आंसर आता है, फाइव ही आता है, ठीक है। जो डिजिट रहेगा वही आएगा। और वन और टू को ऐड किए तो क्या हो गया, थ्री। उसी तरीके से बाकी सारे क्वेश्चन को आप लोग ऐड कीजिएगा, बनाइएगा, ठीक है। अभी हम लोग आप लोग का ये वर्क तो है ही जो ऐड बनाना है, पेज नंबर थर्टी थ्री का ये पूरा यहाँ पर भी ऐड ही है, इसे भी आप लोगों को बनाना है। पेज नंबर थर्टी थ्री पूरा कंप्लीट कीजिएगा। इसके अलावा पेज नंबर थर्टी फाइव में ये आपको याद करना है ऑर्डिनल नंबर, जो कि फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, इन सब का स्पेलिंग दिया हुआ है, ये आपको याद करना है।
यहाँ पर देखिए first, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh, eighth, ninth, tenth, eleventh, twelfth, इस तरीके से सारा याद करना है। और यहाँ पर नंबर्स में दिए हैं कि उसको कैसे लिखते हैं, ठीक है। तो इसे याद कर लीजिएगा कि नंबर्स में कैसे लिखते हैं और लेटर में कैसे लिखते हैं, वर्ड में, ठीक है। तो ये हो गया, जैसे इसके कैसे पढ़ेंगे, F I R S T first. फिर आते हैं नेक्स्ट में S E C O N D second, फिर T H I R D third, F O U R T H fourth, F I F T H fifth, S I X T S sixth, S E V E N T H seventh, E I G H T H eighth, फिर N I N T H ninth, T E N T H tenth, E L E V E N T H eleventh, T W E L F T H twelfth. इसी तरीके से इसे अच्छे से याद कर लीजिएगा। साथ ही में आपको ये ध्यान देना होगा, जैसे कि यहाँ पे जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर। तो इसका स्पेलिंग तो याद होना ही चाहिए, साथ में फर्स्ट सेकंड थर्ड भी, ताकि अगर क्वेश्चन मैं पूछूं कि फरवरी किस नंबर पे आता है तो आपको जनवरी फरवरी अच्छे से याद रहेगा, तब आप ना आप बताएंगे कि फरवरी सेकंड नंबर पर आता है, ठीक है। उसी तरीके से अगर मैंने पूछा कि जून किस नंबर पे आता है तो आपको पता होगा, तब तो आप बताओगे ना कि सिक्स नंबर पे आता है। तो इस तरीके के क्वेश्चन आते हैं, तो आप लोग पहले इसे अच्छे से याद कर लीजिए। संडे मंडे का भी स्पेलिंग अच्छे से याद होना चाहिए और फर्स्ट सेकंड थर्ड तो ये तो होना ही चाहिए, ठीक है। तो इसे अच्छे से याद कर लीजिएगा। आज का वर्क आप लोग का यही है कि इन सबों को अच्छे से याद कर लीजिएगा, ठीक है। याद करके लिख के लिखिएगा तो आपको ये पता चल जाएगा कि आपको ये अच्छे से याद हुआ है कि नहीं, इसलिए याद करके कॉपी में राइट डाउन कीजिएगा अच्छे से नोटबुक पे सुंदर सुंदर राइटिंग में। और आज का वर्क यही है, पेज नंबर थर्टी थ्री को आप लोग कंप्लीट कीजिएगा। थर्टी फोर अभी हम लोग नहीं बनाएंगे, आज का वर्क आपका थर्टी थ्री है। और रिमेंबर करने के लिए मैंने ऑर्डिनल नंबर दिया है जो कि पेज नंबर थर्टी फाइव में है, ठीक है। आज के वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे। Good bye, take care.